हेलो गाइस, नमस्ते, प्रणाम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है मेरी YouTube channel पर Pallavi's Facts। क्या आपको पता है दोस्तों कि इस दुनिया में एक ऐसी जॉब भी है जिसमें पाद सूंघने का काम करना पड़ता है। चाइना में पाद को सूंघने की ट्रेनिंग दी जाती है और बाद में वो एक प्रोफेशनल पाद स्मेलर बनकर लोगों की सेवा करते हैं। यह लोगों का पाद सुनकर लोगों की health के बारे में जानकारी देते हैं। और क्या आप जानते हैं कि इनकी सैलरी सालाना तेरह लाख या उससे ज़्यादा होती है? तो क्या आप यह जॉब करना चाहेंगे? कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। क्या आप जानते हैं कि ये kahavat कैसे बनी? magarrmacch ke aansu बहाने। जब magarrmacch अपने शिकारी को खाने के बाद अपनी साइनस में फंसी हवा को बाहर निकालता है, जिससे उसे आंसू आता है, लेकिन उसका दर्द से कोई लेना देना नहीं होता। ऐसी इसी कारण से magarrmacch ke aansu बहाने वाले शब्द का इस्तेमाल उन लोगों के लिए किया जाता है जो किसी बात के लिए खेद महसूस नहीं करते हैं, बल्कि दुखी होने का नाटक करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि स्कूल और कॉलेज में हिजाब पहनकर जाने को लेकर ज़बरदस्त बहस छिड़ी हुई है, लेकिन जम्मू कश्मीर के राजौरी में एक सरकारी माध्यमिक स्कूल के शिक्षक ने तिलक लगाकर आई छात्रा से मारपीट की और साथ में आपत्तिजनक शब्दों का प्रयोग किया। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर ने आरोपी शिक्षक को सस्पेंड कर दिया। क्या डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर ने उस teacher को सस्पेंड करके सही किया या गलत किया? आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं, मिलते हैं अगली video में। अगर आपको हमारी video पसंद आई होगी तो like share comment ज़रूर करना। Thank you for watching, love you guys.